नमस्कार, जय जोहार। क्या आप भी गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं? क्या आप भी मेमोरी टेक्निक्स और ट्रिक्स के जरिए बहुत ही कम समय में स्मार्ट स्टडी करना चाहते हैं? क्या आप चाहते हैं कि cgvyapam TOPPER आपको पढ़ाए?
हो गया? आवाज़ आ रही?
तो डाउनलोड करिए Yogendra Sahu Classes ऐप।
हाँ हाँ, मतलब लाइन दिखा रहा है ना, अब थोड़ा ठीक लगा भाई।
यहाँ 10 से अधिक गवर्नमेंट एग्जाम्स क्रैक करने वाले और cgvyapam टॉप करने वाले योगेंद्र सर CGPSC और cgvyapam के अंतर्गत होने वाले सभी एग्जाम्स की तैयारी कराएंगे। तो डाउनलोड करिए Yogendra Sahu Classes app to be the best, learn from the best.
चलिए भाई, सभी को गुड आफ्टरनून। आज एमसीक्यू के सीरीज़ में अपना अगला टॉपिक है संवेगात्मक विकास, इमोशनल डेवलपमेंट। ठीक है, एक होता है आपका संज्ञानात्मक विकास, जो इससे पहले वाला टॉपिक था वो था संज्ञानात्मक विकास। संज्ञानात्मक विकास किसने दिया है? पियाजे जी ने दिया है, जीन पियाजे जी ने दिया है। ठीक है, और ये है संवेगात्मक विकास, संवेग, संवेगात्मक विकास, ये किसने दिया है? ये मैकडूगल ने दिया है। ये विकास की अवधारणा किसने दी है? मैकडूगल ने, मैकडूगल जी ने दी है। तो ये दोनों में आपको लगभग प्रोनाउंसिएशन दोनों का एक है, एक है संवेगात्मक विकास और एक है संज्ञानात्मक विकास। संज्ञान, ज्ञान की जहां बात होगी वहां पियाजे जी आएंगे, और संवेग, इमोशन की जहां बात होगी वहां मैकडूगल साहब आएंगे। ठीक है, तो संवेग होता क्या है? संवेग मतलब इमोशन। ठीक है, और आदमी के अंदर जैसा इमोशंस होगा वो वैसा क्या करेगा? रिएक्ट करेगा। संवेग मतलब इमोशन, भावना, और इंसान के अंदर जैसा इमोशन होगा वो वैसा रिएक्ट करेगा। ठीक है, ये मैं आपको बता दिया, इस पे अपन, अ, लेक्चर ले चुके हैं, आप यूट्यूब में देख सकते हैं। देखिए इसके अब अपन MCQs करते हैं। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है, शिशु का अधिकांश व्यवहार किस पर आधारित होता है? शिशु का अधिकांश व्यवहार किस पर आधारित होता है? ठीक है, शिशु का अधिकांश व्यवहार नैतिकता, नैतिकता तो जीरो होती है, 4 से 10 साल तक के बच्चे में जीरो नैतिकता होती है। ठीक है, वास्तविकता इनका ज्ञान होता नहीं, ध्यान, ध्यान क्या करेगा, इतना छोटा बच्चा कोई ध्यान नहीं करेगा। तो शिशु का अधिकांश व्यवहार होता है मूल प्रवृत्तियों पर आधारित। किस पर होता है? मूल प्रवृत्ति पर आधारित। ठीक है, मूल प्रवृत्ति, प्रवृत्ति मतलब होती है आदत।
प्रवृत्ति मतलब होती है आदत, या जो आप चीज करते हो आपकी प्रवृत्ति है। जैसे बोलते हैं ना, उसकी प्रवृत्ति तो झूठ बोलने की है, उसकी प्रवृत्ति तो लड़ने की है, मतलब उसकी आदत है ना, यूजुअल वो वही काम करता है। तो मूल प्रवृत्ति मतलब वो आदतें जो आपको सीखनी नहीं पड़ती, जो आप में क्या होती है, जन्मजात होती है। वे आदतें जो आप में जन्मजात होती है वो आपकी मूल प्रवृत्ति कहलाती है। और बच्चा जब पैदा हुआ होता है, नवजात होता है, तो ज्यादा कुछ चीज सीखा नहीं होता, जो उसको जन्मजात आदत होती है ना वो वही चीज करता है। अब भूख लगेगी तो रोएगा, खुश होगी तो खुश होगा तो हंसेगा, पेट दर्द होगा तो भी रोएगा। तो बच्चे का अधिकांश व्यवहार मूल प्रवृत्ति पर आधारित होता है, उसको कुछ भी होगा वो रोएगा, ठीक है। तो बच्चों का अधिकांश व्यवहार किस पर आधारित होता है? मूल प्रवृत्ति पर। और मैकडूगल ने, किसने? मैकडूगल ने कितनी मूल प्रवृत्ति बताई है? ये बहुत पूछता है। मैकडूगल ने चौदह मूल प्रवृत्ति बताई है, ठीक है, चौदह टाइप की आदतें बताई है। और हर आदत के पीछे एक संवेग है, इमोशन है। हर आदत के पीछे एक इमोशन है। मैं बताया ना, जैसे आपका इमोशन रहेगा वैसे आप काम करोगे। तो मैकडूगल ने चौदह टाइप के काम बताए हैं, चौदह टाइप की मूल प्रवृत्ति बताई है। और हर मूल प्रवृत्ति के पीछे क्या होता है? संवेग होता है। जब वो संवेग आएगा तब आप उस टाइप की हरकतें करोगे। तो बच्चों का अधिकांश व्यवहार किस पर आधारित होता है? मूल प्रवृत्ति पर आधारित होता है, ठीक है। शैशव अवस्था, बचपने में बच्चों के क्रियाकलाप किस पर आधारित होते हैं जी? फिर से वही क्वेश्चन है, किससे? मूल प्रवृत्ति पर आधारित होते हैं, ठीक है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। पूर्व अनुभव के आधार पर संवेदन को अर्थ प्रदान करना कहलाता है। जो आपके पुराने अनुभव है उसके आधार पर अगर आप अपने भावनाओं को कुछ अर्थ प्रदान करते हो तो वो क्या कहलाएगा? देखिए क्या हो सकता है इसका, इसका आंसर होगा प्रत्यक्ष ज्ञान, अनुभव पे आधारित ज्ञान। अनुभव मतलब आपके साथ वो हो चुका है, आपके साथ वो चीजें हो चुकी है। मेरे साथ मैं गिरा, मेरे को दर्द हुआ, मैं रोया, है ना। तो मेरा जो अनुभव है किसका? रोने का, जो अनुभव है रोने का, ठीक है, वो किस पर आधारित है? दर्द पर, दर्द पर आधारित है, ठीक है। जब इसको अर्थ प्रदान करूंगा तो मैं क्या बोलूंगा कि भैया वहां गिरोगे ना तो रोओगे, चोट लगेगी और रोओगे। तो यही क्या है? प्रत्यक्ष ज्ञान है। अपने अनुभव के आधार पर जो ज्ञान अपन इकट्ठा करते हैं वो क्या कहलाता है? प्रत्यक्ष ज्ञान कहलाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये परिभाषा, संवेग व्यक्ति की उत्तेजित दशा है।
संवेग व्यक्ति की उत्तेजित दशा है, ये परिभाषा संवेग की किसने दी है? ये परिभाषा दी है आपकी वुडवर्थ ने दी है। किसने दी है? वुडवर्थ ने दी है। उत्तेजित दशा, ठीक है। संवेग, देखिए भाई, संवेगात्मक सिद्धांत कौन दिया है? मैकडूगल साहब दिए हैं। संज्ञानात्मक सिद्धांत कौन दिया है? जीन पियाजे साहब दिए हैं। संवेग का सामान्य भाषा में, इमोशन का सामान्य भाषा में अर्थ, संवेग का सामान्य भाषा में अर्थ होता है हलचल या उथल पुथल, ठीक है, उथल पुथल मतलब जैसे ही आप में कोई संवेग आएगा आपका बॉडी क्या करेगा? हरकत करेगा या उथल पुथल करेगा, ठीक है। और मूल प्रवृत्ति कितनी बताई है? चौदह। और यही चौदह मूल प्रवृत्ति के पीछे क्या है? चौदह टाइप के संवेग है। और संवेग व्यक्ति की उत्तेजित दशा है, ये बात किसने कही है? ये बात कही है मैकडूगल साहब में, सॉरी वुडवर्थ ने कही है। ऑप्शन बी किसने कही है? वुडवर्थ ने। मैकडूगल के अनुसार प्रत्येक मूल प्रवृत्ति संबंध होती है। मैं बोला ना चौदह मूल प्रवृत्ति बताए हैं मैकडूगल ने, और प्रत्येक मूल प्रवृत्ति के पीछे एक फीलिंग है। क्या है? एक फीलिंग है। तो प्रत्येक मूल प्रवृत्ति किससे संबंधित होती है भाई? प्रत्येक मूल प्रवृत्ति एक संवेग से संबंधित होती है, ठीक है। प्रत्येक मूल प्रवृत्ति एक संवेग से संबंधित होती है। कुछ मूल प्रवृत्ति आपको बता देता हूं, है ना। जैसे जैसे मूल प्रवृत्ति मतलब आपकी आदत, उसके पीछे क्या रहेगा? एक संवेग, एक इमोशन रहेगा, ठीक है। उसके पीछे एक संवेग रहेगा, एक इमोशन रहेगा। पहली आपकी मूल प्रवृत्ति है जिज्ञासा। क्या? जिज्ञासा। जिज्ञासा मतलब जानने की इच्छा, जानने की इच्छा, ठीक है। इसके पीछे आपका कौन सा इमोशन आता है? आश्चर्य। जब आप आश्चर्य होगे तब क्या करोगे? जानने की इच्छा रखोगे, है ना। अब अब मेरे दोस्तों ने देख के आई एक मूवी, मेरे दोस्तों ने एक मूवी देख के आई, मेरे को उस मूवी के बारे में जानना है, तो मैं आश्चर्य पहले मेरे अंदर आएगा, यार वो मूवी कैसे होगी। तब मैं उससे पूछूंगा अपने दोस्त से, भाई वो मूवी कैसी थी तू देख के जो आया। तो जब आपके अंदर आश्चर्य होगा, किसी को जानने की इच्छा होगी, तो आप क्या करोगे? जिज्ञासा प्रकट करोगे, ठीक है। जैसे दूसरा मूल प्रवृत्ति है आपका पलायन। दूसरा क्या है? पलायन। ये मैं कुछ कुछ बता रहा हूं आपको। पलायन, पलायन मतलब चले जाना। तो आप कहीं से भागोगे कब? जब आपको डर लगेगा या आपको भय लगेगा। जब हमको डर या भय लगता है ना, तब अपन पलायन कर जाते हैं।
इसका बेस्ट उदाहरण है, जब आप जाते हो बाइक में और सामने ट्रैफिक पुलिस रहता है और आपको पता है आगे जाऊंगा तो पकड़ लेगा, तो आप क्या करते हो, गाड़ी पीछे मोड़ के पलायन कर लेते हो। किससे? डर से या भय से। आपके अंदर डर और भय आया, आपकी मूल प्रवृत्ति हुई भाग जाने की, ठीक है। उसके बाद आपका जैसे आपका जैसे सामूहिकता, तीसरा है सामूहिकता, मूल प्रवृत्ति। अब आदमी समूह में कब रहना पड़ ज्यादा वो करता है, जब उसको अकेलापन लगता है। अकेलापन, जब आपके अंदर अकेलेपन का डर आएगा ना तो आप क्या करोगे, समूह की ओर भागोगे। भैया जब आप अकेले बोर होते हो तो क्या करते हो, दोस्त को फोन लगाते हो, भाई कहाँ है, मिलेगा क्या, ग्रुप में मैसेज करोगे, आज मिलोगे क्या। कब करते हो, जब आप दूसरों के साथ रहते हो तब तो नहीं करते, है ना। जब आपने समवन स्पेशल के साथ रहते हो तब तो नहीं करते। जब आप अकेले रहते हो तब आप भागते हो किधर, सामूहिकता की ओर। ये आपकी फीलिंग है और ये आपकी एक्टिविटी है, ठीक है। उसके बाद आप मान लो हास, जब आप हंसते हो, आपकी मूल प्रवृत्ति हंसना, जब आप हंस रहे हो, हास, हास के लिए भावना क्या होगी, हास के लिए भावना होगी हंसना या आनंद। जब आपके अंदर आनंद की भावना आएगी, आनंद मतलब जब आप खुश होगे तो क्या होगे, हंसोगे। ऐसे ही चौदह टाइप की मूल प्रवृत्ति है भाई, है ना। चलिए, तो मैकडूगल के अनुसार प्रत्येक मूल प्रवृत्ति किससे संबंध होती है, संवेग से संबंधित होती है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। मूल प्रवृत्तियों को चौदह प्रकार से किसने वर्गीकृत किया है, किसने बोला कि चौदह मूल प्रवृत्ति होती है भाई, किसने बोला है ये बात बताइए। ये बोला है मैकडूगल ने। पढ़ रहे हैं ना अभी, मैकडूगल ने कौन सा सिद्धांत दिया है, संवेगात्मक। कौन सा संवेगात्मक सिद्धांत दिया है। और कितनी चौदह टाइप की मूल प्रवृत्ति बताई है, कितनी, चौदह टाइप की मूल प्रवृत्ति, मतलब वो आदतें जो आप करते हो, कैसे, फीलिंग में आकर। और प्रत्येक मूल प्रवृत्ति के पीछे क्या होता है, एक फीलिंग होती है, भावना होती है। संज्ञान और संवेग के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? संज्ञान और संवेग के बारे में सही है, ठीक है। संज्ञान सॉरी संवेग संज्ञान को प्रभावित करते हैं, किंतु संज्ञान संवेगों को प्रभावित नहीं करता। बिल्कुल गलत। देखिए भाई, आपकी फीलिंग आपके माइंड को, आपके ज्ञान को प्रभावित करती है। जैसा आपका ज्ञान वैसे आपकी फीलिंग, जैसे आपकी फीलिंग वैसा आपका ज्ञान। दूसरा, संज्ञान और संवेग परस्पर जुड़े हैं और दोनों एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। ऑप्शन बी सही होगा। देखिए आप खुद सोच के देखिए, आपकी फीलिंग आपके माइंड से कनेक्ट नहीं होती है क्या?
जैसा माइंड वैसा फीलिंग, और जिसका जैसा फीलिंग उसका वैसा माइंड, दोनों एक दूसरे से संबंधित है और घनिष्ठ संबंध है संज्ञान और संवेग का। ऑप्शन बी। बहुत अच्छा क्वेश्चन। एक शिक्षक विद्यार्थियों को समझाते हैं कि उन्हें दूसरे के दृष्टिकोण से उत्तेजित नहीं होना चाहिए, भले ही उनके दृष्टिकोण स्वयं से विपरीत क्यों ना हो। यह विद्यार्थियों के किस पक्ष पर ध्यान दे रहा है? यह बोल रहा है, एक शिक्षक विद्यार्थियों को बोल रहा है कि भैया दुनिया कुछ भी सोचे तुम गुस्सा मत हो, सब अपने अपने हिसाब से सोच रखते हैं, तो कोई कुछ भी सोचे तुम गुस्सा मत हो। तो ये किस विषय पर ज्ञान दे रहे हैं बताइए? संज्ञानात्मक विकास। संज्ञानात्मक मतलब आप सीधा सोच सकते हो आपकी योग्यता या योग्यता या बुद्धि का विकास बोल सकते हो, ठीक है। उसके बाद शारीरिक विकास मतलब शरीर का विकास, ठीक है। सामाजिक मतलब आप, आपका सोशल डेवलपमेंट मतलब आप समाज के साथ कितने अच्छे से रह सकते हो, है ना। आपका समाज से रिश्ता बोल सकते हैं, समाज से किस टाइप का रिश्ता है, समाज से रिश्ता, ठीक है। संवेगात्मक विकास मतलब अपनी भावनाओं पर, किस पर? भावनाओं पर विकास, अपनी भावनाओं पर विकास। और टीचर बोल रहा है कि कोई तुम्हारे बारे में कुछ भी सोचे तुमको गुस्सा नहीं होना है, मतलब तुमको क्या करना है, अपने फीलिंग को कंट्रोल करके रहना है, रिलैक्स रखना है। तो आपका कौन सा विकास हो रहा है? संवेगात्मक विकास हो रहा है। कौन सा विकास हो रहा है? संवेगात्मक विकास हो रहा है, ठीक है। संवेगों की उत्पत्ति होती है, बताइए। मैं अभी बताया हूं, प्रत्येक संवेग, संवेग, प्रत्येक संवेग किससे उत्पत्ति होती है? एक तरफ मूल प्रवृत्ति, मूल प्रवृत्ति, और उसी के अनुसार भावना आती है, ठीक है। भावना मतलब आपका क्या? संवेग। कितने प्रकार के हैं? चौदह प्रकार की मूल प्रवृत्ति, उनके अंदर चौदह प्रकार के संवेग। तो संवेगों की उत्पत्ति होती है मूल प्रवृत्ति से। संवेग एवं संज्ञान एक दूसरे से क्या है भाई बताइए? संवेग संज्ञान एक दूसरे से क्या है? संवेग संज्ञान एक दूसरे से पूर्णतः अलग है ही नहीं। अभी बताया, जैसे आपकी दिमाग वैसे आपका भावना, जैसे आपकी भावना वैसे आपका दिमाग। स्वतंत्र बिल्कुल नहीं है, संबंधित नहीं, नहीं भी है, ये भी गलत। सन्निहित, सन्निहित मतलब दोनों एक दूसरे में समाहित है, दोनों एक दूसरे से क्या है, जुड़े हुए हैं, दोनों एक दूसरे में समाहित है। ऑप्शन सी, संवेग और संज्ञान। ये बार बार पूछता है जी, संवेग और संज्ञान हमेशा ये याद रखना है, एक दूसरे से क्या है, जुड़े हुए और एक दूसरे से समाहित है।
अभिप्रेरणा के मूल प्रवृत्ति सिद्धांत के प्रतिपादक है कौन है भाई? अभिप्रेरणा के मूल प्रति प्रवृत्ति सिद्धांत के प्रतिपादक हैं कौन है? मैकडूगल। कौन है? मैकडूगल। मूल प्रवृत्ति बोल रहा है, जहां मूल प्रवृत्ति आएगा, चौदह टाइप की मूल प्रवृत्ति है, किसका नाम लेना है? मैकडूगल। निम्नलिखित में से कौन सा एक संवेग है? संवेग मतलब भावना है, ठीक है, बताइए कौन सा एक संवेग है? डर। डर अगर संवेग है तो मूल प्रवृत्ति क्या होगी? पलायन। अभी पढ़े थे ना, जब आप में डर की भावना होती तो आप भाग जाते हो, ट्रैफिक पुलिस वाला उदाहरण। ध्यान मतलब ध्यान लगाना, उत्तेजना मतलब उत्तेजित होना, स्मृति मतलब याद करना। ये संवेग नहीं है, संवेग आपका है डर। डर की मूल प्रवृत्ति है पलायन। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्रोध व भय क्या है? संवेग है। क्रोध व भय क्या है? संवेग है। और इसकी मूल प्रवृत्ति क्या है? पलायन। जब आपको डर लगता है तो आप भाग जाते हो, ठीक है। क्रोध और भय एक प्रकार से संवेग है। मैकडूगल के अनुसार मूल प्रवृत्ति जिज्ञासा का संबंध कौन से संवेग से है? जिज्ञासा, अभी पढ़ा है ना, जिज्ञासा का क्या है? आश्चर्य। जिज्ञासा का क्या है? आश्चर्य। जब आपके अंदर आश्चर्य की भावना आएगी तब आपके अंदर क्या आएगा? जिज्ञासा आपकी मूल प्रवृत्ति रहेगी। जब किसी के बारे में जानने की इच्छा होगी तो उसके पहले क्या है, उसके संबंध में आश्चर्य होना चाहिए आपको, तब आप जानने की इच्छा रखोगे, ठीक है। उसके बाद प्राथमिक संवेग। प्राथमिक संवेग वो संवेग है भैया जो आपके खुद के अंदर आपके आपके पर्सनल आपसे रिलेशन रखते हैं। प्राथमिक संवेग, प्राथमिक संवेग क्या है भाई बताइए? प्राथमिक संवेग, प्राथमिक संवेग है आश्चर्य, भय, गुस्सा, क्रोध, ये सब प्राथमिक संवेग है। प्राथमिक संवेग देखिए, समझिए आप, प्राथमिक संवेग वे संवेग होते हैं जो आपके व्यवहार को दर्शाते हैं, वो जो आपसे पर्सनली संबंधित होते हैं, ठीक है। और द्वितीयक संवेग, सेकेंडरी संवेग वो होते हैं जो किसी के कारण आप करते हो, है ना, किसी के कारण मतलब आप किसी की सहायता करते हो, तो वो संवेग में दो लोग हैं, आप और जिसकी आप सहायता कर रहे हो, सहानुभूति जिससे रख रहे हो। शर्म कर रहे हो, अगर आप शर्म कर रहे हो तो किसी के सामने शर्म कर रहे हो, ठीक है। तो प्राथमिक संवेग में आपका आश्चर्य, भय, गुस्सा जो आपके अंदर आपको इफेक्ट कर रहा है, और जो संवेग आप दूसरों के लिए दिखाते हो वो है आपका द्वितीयक संवेग। जैसे गर्व, शर्म और सहानुभूति, ये तीनों द्वितीयक संवेग है। गर्व किसके सामने फील करते हो? दूसरे के सामने। शर्म किसके सामने? दूसरे के सामने। सहानुभूति किसके लिए? दूसरे के लिए। लेकिन आश्चर्य किसके लिए करते हो? खुद के जानने के लिए। डर किसको लगता है? खुद को। गुस्सा किसको आता है? खुद को आता है। तो प्राथमिक संवेग में आश्चर्य, भय, गुस्सा, क्रोध आएगा आपका, ठीक है। शिशु के प्रति सहानुभूति एवं प्यार दुलार किस संवेग की उत्पत्ति से होता है? शिशु के प्रति जो प्रेम होता है ना, उसको वात्सल्य या अनुराग कहा जाता है। शिशु प्रति, शिशु की प्राप्ति, शिशु के प्रति प्रेम, है ना, अगर आपकी मूल प्रवृत्ति है शिशु प्रेम, तो आपका संवेग क्या होगा? वात्सल्य होगा। क्या होगा? वात्सल्य। जब आपके अंदर वात्सल्य की भावना आएगी, बच्चों से जो प्रेम अनुराग करते हैं उसको वात्सल्य अनुराग बोलते हैं, ठीक है। तो जब आपके यहाँ आपके अंदर शिशु के प्रति भावना आएगी प्यार की, तो वात्सल्य या अनुराग, तो इसका ऑप्शन होगा ऑप्शन सी। शिशु के प्रति कहा है भाई। पुरस्कार किस प्रकार की अभिप्रेरणा है? पुरस्कार देना, किसी को पुरस्कार देके अभिप्रेरित करना, चीजों को करने के लिए क्या करना, मोटिवेट करना, ये किस प्रकार का है? ये है आपका धनात्मक और प्रत्यक्ष। धनात्मक, धनात्मक एवं प्रत्यक्ष, ठीक है। कौन सा है ये? धनात्मक एवं प्रत्यक्ष। आप किसी को पुरस्कृत करोगे तो आदमी उस काम को करने के लिए और एक्साइटेड होगा ना, उस काम को करने के लिए और मोटिवेट मोटिवेट होगा, तो क्या होगा, वो प्लस में जाएगा, धनात्मक। और पुरस्कार कैसे देते हैं? सामने सामने देते हैं। तो भाई पुरस्कार किस प्रकार की अभिप्रेरणा है? धनात्मक एवं प्रत्यक्ष। डिसलेक्सिया क्या है भाई? डिसलेक्सिया क्या है? बहुत बार बता चुका हूं, बता चुका हूं। पढ़ने की अक्षमता है, लिखने की अक्षमता डिसग्राफिया होती है, है ना। गणित में कठिनाई डिसकैलकुलेटिया होती है। पढ़ने बस की अक्षमता आपकी कहलाती है डिसलेक्सिया।
निम्नलिखित में से कौन सा एक सामाजिक प्रेरक है? सामाजिक प्रेरक मतलब आपका जो समाज जो जिसमें आपको इफेक्ट करता है, ये बोल सकते हैं सामाजिक प्रेरक। भूख, भूख हम खुद के लिए करते हैं, प्यास में खुद की जरूरत पूरी करते हैं, प्रेम में भी खुद की जरूरत पड़ते हैं। आत्मगौरव, आप आत्मगौरव किसके सामने प्रदर्शित करते हो? समाज के सामने। आप अच्छा और प्राउडी फील किसके सामने करते हो? समाज के सामने। ठीक है, समाज को दिखाने के लिए, आपको समाज को दिखाने के लिए कौन है? आत्मगौरव है। भूख लग रही है तो समाज को थोड़ी ना बताने जाओगे भूख लग रही है, प्यास लग रही है तो भी बताने जाओगे क्या? प्रेम करोगे तो समाज को थोड़ी ना बताओगे। समाज को कब बताओगे? जब आप आत्मगौरव की अनुभूति करोगे। सामाजिक प्रेरक की बात हो रही है यहाँ पे। निम्न में से कौन सा कौशल संवेगात्मक बुद्धि से संबंधित है? संवेगात्मक बुद्धि से बताइए भाई, संवेग की बात हो रही है, संवेगात्मक फीलिंग की बात कर रही है। याद करना बुद्धि से, गति प्रक्रमण शरीर, आपके शरीर से, विचार करना ये भी आपकी बुद्धि से, सहानुभूति देना क्या है? यह एक भावना है। याद करना कोई भावना नहीं है, मोटर स्किल करना कोई भावना नहीं है, सोचना अपने लिए सोच रहे हो कोई भावना नहीं है। संवेग भावना क्या है? सहानुभूति की भावना, किसी को सहानुभूति देना एक संवेगात्मक बुद्धि है, है ना। आपका इमोशन वाला टॉपिक है ये। एक शिक्षक बच्चे द्वारा की गई छोटी-छोटी गलतियों पर क्रोध प्रकट करता है, यह इंगित करता है कि, मतलब एक शिक्षक है जो बहुत चिड़चिड़ा है, अपनी भावनाओं को कंट्रोल नहीं कर पाता, छोटी-छोटी गलती पे भड़क जाता है, तो वो क्या है? वो संवेगात्मक रूप से संतुलित नहीं है, उसका संवेगात्मक विकास नहीं हुआ है, है ना। बच्चों का शुभचिंतक तो होगा नहीं, उसमें ज्ञान की कमी होगा नहीं, कुंठित होगा नहीं। अगर एक शिक्षक संवेगात्मक रूप से बहुत ज्यादा स्ट्रांग है ना, तो वो बच्चों की गलतियों पे गुस्सा नहीं करेगा, नॉर्मल रहेगा, बच्चों को पढ़ाएगा, अपने ट्रैक से हटेगा नहीं, अपने आप को क्या करेगा, फीलिंग संवेग रूप से, इमोशनली रूप से स्टेबल रखेगा वो, अगर उसका संवेगात्मक विकास अच्छे से हुआ है। और नहीं हुआ है तो बच्चा छोटी सी गलती करेगा, उस पर भड़क जाएगा, उसको मारना पीटना चालू कर देगा। तो शिक्षक का संवेगात्मक विकास बहुत अच्छे से होना चाहिए, नहीं तो वो क्या करेगा, बच्चों पे चिड़चिड़ाएगा। तो इसका ऑप्शन होगा क्या, वह संवेगात्मक रूप से संतुलित नहीं है।
सह पाठ्यक्रम गतिविधियों अधिकतर से संबंधित है, है ना। एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटी किससे संबंधित है जी बताइए? छात्रों के मानसिक विकास से, छात्रों के सर्वांगीण विकास से, शिक्षण संस्थाओं के विकास से, छात्रों के व्यावसायिक विकास से। देखिए एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटी मतलब पढ़ाई से अलग जो क्रियाएं आपको स्कूल में कराई जाती है वो किस लिए कराई जाती है? वो इसीलिए कराई जाती है कि आपका ओवरऑल डेवलपमेंट हो, आपका क्या हो, सर्वांगीण विकास हो। आपको पढ़ाया जाता है क्लासरूम के अंदर, लेकिन एक क्लास आपका एक पीरियड में क्या होता है, आपको खेल करवाया जाता है। सैटरडे को क्या करेंगे, आपको सोशल वर्क करवाया जाते हैं, आपसे गीत गवाया जाता है, आपसे कहानी लिखवाई जाती, निबंध लिखवाई जाती। क्यों करवाया जाता है? क्योंकि आपका क्या हो, ओवरऑल डेवलपमेंट हो, सर्वांगीण विकास हो। एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटी का मतलब यही है। संवेगात्मक विकास को प्रभावित करने वाले स्वास्थ्य है, ठीक है। आपका शरीर स्वस्थ नहीं रहेगा तो आप चिढ़ाओगे, चिड़चिड़े हो जाओगे। आपकी मानसिक योग्यता नहीं रहेगी तो भी आप चिड़चिड़े रहोगे, थकान में भी चिड़चिड़े होगे। तो आपके संवेग को, आपकी फीलिंग को कौन, ये सभी ऑप्शन डी, ये सभी क्या करते हैं, प्रभावित करते हैं, ठीक है। अभिप्रेरणा के स्वरूप में निम्नलिखित में से कौन सा से लक्षण सम्मिलित है? अभिप्रेरणा के स्वरूप में मतलब अगर आप मोटिवेट होते हो तो कोई काम करते हो तो उसके अंतर्गत क्या-क्या काम करते हो, ये उसके बारे में बोल रहा है। अभिप्रेरणा के कारण कार्य करने पर क्या-क्या अवस्थाएं होती है। अभिप्रेरणा मतलब मोटिवेशन। मोटिवेशन होगा तो क्या होगा, आपके अंदर पावर आएगा, शक्ति संचालन होगा। शक्ति संचालन होगा उसके बाद क्या आएगा, आप कुछ काम करोगे तो उसमें कुछ परिवर्तन होगा। परिवर्तन होगा तो क्या होगा, आप अभिप्रेरित हो, मोटिवेट हो तो निरंतर करोगे। तो इसका ऑप्शन होगा ऑप्शन डी, अभिप्रेरणा के कारण शक्ति संचालन। भैया जब आप मोटिवेट हो गए कि मेरे को पढ़ना है, पढ़ना है तो आपके अंदर क्या होगा, दिमाग में शक्ति आएगी, आप पढ़ने बैठोगे, पढ़ोगे तो आपको याद होगा, परिवर्तन होगा। अब आपको याद होगा तो आप क्या करोगे, निरंतर पढ़ाई करोगे, याद करोगे और नौकरी लोगे। तो ये सभी स्टेज किसके हैं, अभिप्रेरणा के स्वरूप के हैं। इसका ऑप्शन होगा ऑप्शन डी। भूख और प्यास क्या है भाई बताइए? व्यक्तिगत प्रेरक है, जन्मजात प्रेरक है, सामाजिक प्रेरक है, अर्जित प्रेरक है। अर्जित प्रेरक मतलब जिसको आप सीखते हो, सामाजिक प्रेरक जिसको आप समाज से लेते हो, व्यक्तिगत प्रेरक जो आपके पर्सनल है, इसका ऑप्शन होगा जन्मजात, ठीक है। क्योंकि भूख और प्यास आप जब से पैदा हुए हो ना तब से आपको लग रही है। जब आपका सामाजिक विकास नहीं हुआ था तब भी, आपका मानसिक विकास नहीं हुआ था तब भी, आपका इमोशनली विकास नहीं हुआ था तब भी, ये मूल प्रवृत्ति है, ठीक है। ये मूल प्रवृत्ति है भूख और प्यास। और ये क्या होती है, जन्मजात। मूल प्रवृत्ति क्या होती है, वे प्रवृत्तियां जिनको हम जन्मजात अर्जित करते हैं, जिनको समाज से सीखते नहीं है, जो हमारे बीच शुरू से है, उनको बोलते हैं मूल प्रवृत्तियां, ठीक है।
तीन माह की अवस्था के प्रारंभिक संवेग है। जब बच्चा तीन माह का होता है तो उसके अंतर्गत कौन कौन से इमोशन होते हैं, प्रारंभिक संवेग क्या क्या होते हैं बताइए भाई। तीन माह का बच्चे के अंतर्गत, तीन माह के बच्चे के अंदर क्या क्या रहेगा? ठीक है, देखिए गर्व तो नहीं रहेगा क्योंकि उसका तो कुछ इमेज ही नहीं है, ईर्ष्या भी नहीं रहेगी, ठीक है, परानुभूति भी नहीं रहेगी, क्या रहेगी? प्रसन्नता। छोटा बच्चा तीन महीने का क्या होता है? प्रसन्न होता है, उदास होता है, और जो चीज नहीं पसंद है उसको देख के मुंह घुमा लेता है, घृणा करता है। तो तीन माह की अवस्था में प्रारंभिक संवेग आपकी प्रसन्नता, उदासी, घृणा। तीन माह के बच्चे को परानुभूति, दूसरों की कोई अनुभूति लगेगी क्या? वो किसी से चिढ़ेगा क्या? उसको गर्व की भावना होगी क्या? नहीं। तो तीन माह के बच्चे में ये रहेगा प्रसन्नता, उदासी और घृणा। मूल प्रयोग, मूल प्रवृत्तियों की संख्या संवेग के संबंध में कितनी है जी? कितनी? चौदह। चौदह मैं बताया हूं, है ना, जिसमें आपको चार पांच ठोक बता रहा, लिखवाया भी हूं। जैसे जिज्ञासा, हमारी मूल प्रवृत्ति जिज्ञासा है, तो जिज्ञासा का संवेग क्या होगा? आश्चर्य होगा, ठीक है। दूसरी हमारी मूल प्रवृत्ति है पलायन, तो पलायन का संवेग, भाग जाने का संवेग, फीलिंग क्या होगा? भय और डर होगा। तीसरा है सामूहिकता। हम भीड़ में जा रहे हैं, हमको भीड़ कब चाहिए? जब हम अकेलापन you feel करते हैं, तो सामूहिकता का संवेग क्या होगा? अकेलापन। उसके बाद युयुत्सा, ये इंपॉर्टेंट है, युयुत्सा। युयुत्सा का जो आपका ये क्या है? मूल प्रवृत्ति, मूल प्रवृत्ति, और इसका संवेग क्या है? युयुत्सा का संवेग है आपका घृणा। युयुत्सा का संवेग क्या है आपका? नहीं, युयुत्सा का है आपका क्रोध, सॉरी, युयुत्सा का क्या है? क्रोध। जब आपको क्रोध आता है ना तो आप युयुत्सा करते हो, ठीक है। उसके बाद आत्मगौरव, आत्मगौरव आपकी मूल प्रवृत्ति है, बहुत प्राउडली फील करते हो आप, प्राउडली फील करते हो, तो ये इस पे आपके अंदर कौन सी भावना होती है? श्रेष्ठता की भावना। जब आपके अंदर लगता है कि मैं सबसे यूनिक हूं, सबसे अच्छा हूं, टॉप किया हूं मैं एग्जाम में, श्रेष्ठ हूं, तब आप क्या होगा? गौरव फील करोगे, आत्मगौरव, प्राउडली फील करोगे। उसके बाद संचय की प्रवृत्ति, इकट्ठा करना, है ना। आप किसी चीज को इकट्ठा कब करते हो? जब आप स्वामित्व की भावना चाहते हो। आपको लगता है मेरे पास बहुत पैसा हो, मेरे पास ये हो, मेरे पास वो, जहां मेरे पास हो आएगा, आप उसके स्वामित्व बनना चाहते हो, तो आप उस चीज का क्या करोगे? इकट्ठा करोगे, अपने पास लेके आओगे, ठीक है। उसके बाद दीनता की भावना, गरीब, जब अपने आप को बहुत गरीब दीनता फील करोगे ना, दीनहीन दुखी पर फील करोगे, तो उसके अंतर्गत कौन होगा? आत्महीनता की भावना। जब आत्मा, आपका आत्मसम्मान लो हो जाएगा, जब आप कॉन्फिडेंट नहीं रहोगे तो आप क्या करोगे? अपने आप को दुखियारा पाओगे, दीन, एकदम दुखी, ठीक है। जब अपना आत्मसम्मान, <clears throat> अपना कॉन्फिडेंस लो होता है तो अपन एकदम उदास हो जाते हैं ना, फोन करते हैं ना, यार बहुत लो फील कर रहा हूं, वही चीज है ये, ठीक है। प्रतिकर्षण है ना, निवृत्ति, प्रतिकर्षण, प्रतिकर्षण है ना, इसको और क्या बोलते हैं? प्रतिकर्षण को और बोलते हैं <clears throat> निवृत्ति, निवृत्ति, निवृत्ति है ना। प्रतिकर्षण का होता है घृणा। क्या होता है? घृणा। जब आप किसी से कि कोई आपको अच्छा लगता है तो आप उसके तरफ आकर्षित होते हो। जब आप कोई आप किसी को अच्छे लगते हो या आपको कोई अच्छा लगता है तो अब आप आकर्षित होते हो। जब आपको कोई नापसंद होता है तो क्या होते हो? प्रतिकर्षित होते हो, निवृत्ति, भागते हो उससे, ठीक है। ये मूल प्रवृत्ति है, ये उसका फीलिंग है। शरणागत, शरणागत, शरणागत मतलब किसी के सामने जाना, किसी के पास जाना हेल्प के लिए, ठीक है, किसी के पास जाना हेल्प के लिए। तो आप किसी से हेल्प कब मांगते हो? जब आप कष्ट में होते हो। कैसे होते हो? कष्ट में होते हो, तब आप क्या करते हो? शरणागत। जब आपके शरीर में दर्द होगा या कुछ बुखार आ जाएगा तो किसके शरण में जाओगे? डॉक्टर के। जब आपके पास पैसा नहीं रहेगा, पैसे का कष्ट रहेगा तो किसके शरण में जाओगे? बैंक के या रिश्तेदार के, ठीक है। उसके बाद काम वासना। काम वासना कब आती है? जब कामुकता की भावना आती है। मूल प्रवृत्ति है काम वासना, उसकी भावना क्या होगी? कामुकता होगी, ठीक है। उसके बाद जब आप हंसोगे तो हंसोने के अंदर क्या होगा? भावना, आमोद, आनंद, ठीक है। उसके बाद भूख लगना, भूख लगने में क्या होगी भावना? भोजन। भोजन करोगे तो भूख लग, भोजन चाहिए कब? जब भूख लग रहा है, ठीक है। उसके बाद शिशु सुरक्षा, संतान की कामना, शिशु प्रेम। शिशु प्रेम को क्या बोलते हैं? वात्सल्य और अनुराग। उसके बाद अगर आप रचनात्मकता, कुछ नया करने की सोच रहे हो तो उसके अंतर्गत आपके अंतर्गत कौन सी भावना होगी? क्रिएटिविटी, सृजनात्मकता की भावना होगी, तब आप कुछ रचनात्मक करोगे। तो ये आपकी चौदह मूल प्रवृत्तियां और उनकी भावनाएं हैं। ये किसने बताया है? मैकडूगल ने। मैकडूगल का सिद्धांत क्या है? संवेगात्मक विकास का सिद्धांत। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।